जब भी हम लोग अपना ticket, flight ticket online book करते हैं तो कई बार ऐसे होता है कि गलती से हम अपना डिटेल गलत इंटर कर देते हैं, चाहे वो हमारा नाम हो, एज हो, कॉन्टैक्ट डिटेल्स हो, पासपोर्ट डिटेल हो। क्या हम उसे टिकट बुक करने के बाद दोबारा से करेक्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, इसके बारे में बताऊंगा आपको। और दूसरा एक सवाल और रहता है कि जब भी हम अपना फ़्लाइट टिकट किसी दूसरे के क्रेडिट कार्ड से बुक करते हैं तो क्या उस समय जिनका क्रेडिट कार्ड है क्या उनको भी हमारे साथ ट्रैवल करना ज़रूरी है? अगर वो ज़रूरी, अगर वो ट्रैवल नहीं करेंगे तो क्या होगा, उसका क्या अल्टरनेटिव सॉल्यूशन है? ये दो सवालों के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। पहले बात करते हैं डिटेल्स का, जो अगर आप गलती से गलत इंटर कर देते हैं। जब भी हम ऑनलाइन अगर फ़्लाइट के वेबसाइट से, एयरलाइन के वेबसाइट से अगर टिकट बुक करते हैं, उस समय मान लीजिए आपका नाम में कुछ गलती हो गया, कुछ भी डिटेल्स आपका गलत हो गया, तो वो आपके डिपार्चर से पहले आप उसे करेक्ट कर सकते हैं, वो करेक्ट हो सकता है। उसके लिए आपको जो एयरलाइन है उनके ऑफिस जाना पड़ेगा या तो उनके कस्टमर केयर को कॉल करके कांटेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप इस तरह से कांटेक्ट करेंगे तो वो आपका जो करेक्शन है हो जाएगा। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, जब भी आपको पता चले जितना जल्दी हो सके डिपार्चर से उतना जल्दी उनको कांटेक्ट कीजिएगा। कुछ एयरलाइंस ऐसे हैं उनके पॉलिसी अलग है, क्या पता वो आपको फोर्टी एट आवर्स पहले तक ही आपके जो डिटेल्स है वो करेक्ट कर सकते होंगे। कई एयरलाइंस ऐसे हैं जो 74 आवर तक ही आपके जो पर्टिकुलर्स हैं, जो आपके डिटेल्स है वो करेक्ट कर सकते होंगे, तो वो आप एयरलाइंस से चेक कर लीजिएगा। जहाँ तक saudi airlines का सवाल है, उस एयरलाइंस में ऐसा कोई ड्यूरेशन नहीं लिखा हुआ है, बस इतना ही लिखा हुआ है कि अगर आपको डिटेल्स करेक्ट करवाने हैं तो आप एयरलाइंस के ऑफिस में जाके कांटेक्ट कीजिए या फिर उनके कस्टमर केयर में कांटेक्ट कीजिएगा। ओके। और दूसरा सवाल कि जब हम लोग अपना टिकट किसी दूसरे के क्रेडिट कार्ड से बुक करवाते हैं तो क्या वो क्रेडिट कार्ड होल्डर जो है उसको भी हमारे साथ ट्रैवल करना ज़रूरी है या नहीं? ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन उसका एक अल्टरनेटिव सॉल्यूशन भी है कि जब हम किसी का क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं तो मैक्सिमम एयरलाइंस आपसे एक डिक्लेरेशन मांगता है कि जो डिक्लेरेशन क्रेडिट कार्ड होल्डर के द्वारा इशू किया जाता है ट्रैवलर्स को। जैसे कि मान लीजिए आपका क्रेडिट कार्ड है और मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, तो आपके क्रेडिट कार्ड से मैंने टिकट बुक करा है, तो आप मुझे एक डिक्लेरेशन देंगे, उसमें लिखा हुआ रहेगा कि मैं इस आदमी को, इस पासपोर्ट नंबर वाला आदमी को ये फ़्लाइट अपने क्रेडिट कार्ड से बुक करके दिया हूँ।
उसमें वो साइन कर देंगे और वो एक पेपर उसको दे देगा। ऐसा कोई प्रिसाइज फॉर्मेट नहीं होता है। कुछ एयरलाइंस ऐसे हैं जिनका होता है। पाकिस्तान के एक एयरलाइंस का मुझे पता था जिन्होंने एक इस तरह के फॉर्मेट्स किसी को दिया था और बाकी एयरलाइंस वाले उनके कुछ फॉर्मेट्स होते नहीं है। लेकिन जब आप ट्रैवल कर रहे होंगे किसी के क्रेडिट कार्ड से अगर आपने टिकट बुक करा है तो ज़रूर एयरलाइन से एक बार चेक कर लीजिए कि क्या आपका कोई ऐसा फॉर्मेट है डिक्लेरेशन का, क्या आपको डिक्लेरेशन चाहिए, अगर चाहिए तो कौन से फॉर्मेट में चाहिए। ओके, उनको ईमेल कीजिए, उनसे बात कीजिए और ट्रैवल करने से पहले वो डिक्लेरेशन लेके जाइएगा। अब इतिहाद एयरलाइन से एक बार मैं ट्रैवल कर रहा था, मैंने किसी दूसरों का टिकट करवाया था अपने क्रेडिट कार्ड से। तो उस समय इतिहाद वालों ने बताया था कि आप एक डिक्लेरेशन दे दीजिए जिसमें आप ये लिखिए कि इस आदमी का मैंने अपने क्रेडिट कार्ड से टिकट करवाया है और उस क्रेडिट कार्ड के साथ में आप, सॉरी, उस डिक्लेरेशन लेटर के साथ में आप उस जो ट्रैवलर्स है उसका पासपोर्ट का कॉपी लगा दीजिए और अपना क्रेडिट कार्ड का एक कॉपी लगा दीजिए। उसमें आप चाहे तो अपना जो नंबर है क्रेडिट कार्ड का वो हाइड कर सकते हैं। तो इसका कंक्लूजन ये है कि अगर आपने किसी का क्रेडिट कार्ड से टिकट करवाया है तो आप उन उनको बोलिए कि एक डिक्लेरेशन लिख के दे दीजिए। अगर एयरलाइंस वाले अगर मांगेंगे तो आप उनको दिखा दीजिएगा। मैं ये एडवाइस करूंगा कि ट्रैवल करने से पहले एयरलाइंस वालों से एक बार चेक कर लीजिए वो क्या बोलते हैं, वो जैसा बोलेंगे वैसा कीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये दो इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर हेल्पफुल होगा, आपको नहीं तो किसी और को होगा। ज़रूर वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल में नए आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.